कल कोई क्वेश्चन होमवर्क में दिया था क्या आपको मैंने? अच्छा, कल देखिए हम लोग ने एडजस्टेड कैश बुक की थ्योरी लिखी थी बेटा, और जाते जाते मैं क्वेश्चन आपको रीड करवा के गया था कि कौन सा आइटम एडजस्टेड कैश बुक में आएगा और कौन सा नहीं आएगा। जो एडजस्टेड कैश बुक में नहीं आएगा वो कहाँ शो करेंगे अपन लोग? बी आर एस में। शुरू करें इलस्ट्रेशन। कौन सा इलस्ट्रेशन डिस्कस किया था पहले? सिक्स। चलो पहले सिक्स नंबर करते हैं। अच्छा बताइए, पहले एडजस्टेड कैश बुक बनेगी या पहले बी आर एस बनेगा? याद रहेगी ये बात? हमें कैसे पता चले कि क्वेश्चन में अपने को एडजस्टेड कैश बुक बनानी है कि नहीं बनानी? क्वेश्चन मेंशन करेगा हर चीज़। देखिए, on thirtieth December 2019 the bank column of A Phillips cash book showed a debit balance of rupee four six one zero. Cash book है बेटा जो चार हज़ार छः सौ दस रुपये का बैलेंस बताती है। आपको आखिरी में दिया था कि एडजस्टेड कैश बुक आपको बनानी है, तो सबसे पहले बनाइए, लिखो illustration number six, adjusted cash book. वैसे तो कैश बुक में कैश कॉलम भी हो सकता है, लेकिन हम लोग जब बी आर एस बनाते हैं तो हमारा सारा फोकस कौन से कॉलम पे होना चाहिए? बैंक कॉलम में। बेटा एडजस्टेड कैश बुक कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। जो ट्रांजैक्शन आपका रिकॉर्ड करना पेंडिंग है या जिसे आपने गलत रिकॉर्ड कर लिया, बस आपको उसे ठीक करने के एंट्री पास करनी है। जो एंट्री बोलोगे उसमें अगर बैंक डेबिट होता है तो एडजस्टेड कैश बुक के डेबिट में लिखो, और जो एंट्री बोली अगर उसमें बैंक क्रेडिट हो रहा है तो उस फिगर को क्रेडिट में लिखो। नथिंग एल्स, कुछ भी और बड़ा बड़ी बात नहीं है। सबसे पहले क्वेश्चन में बोलते हैं कि कैश बुक ने बैलेंस बता रखा था डेबिट बैलेंस 4610, तो टू बैलेंस बीडी लिखें या by balance BD? To balance BD, क्योंकि कौन सा बैलेंस था बेटा? Debit balance rupees four six one zero.
Okay, now read point number 1. Checks amounting rupees six lakh thirty thousand which were issued to trade payable and entered in the cash book before 30th December 19 were not presented for payment until that date. बताइए BRS या एडजस्टेड कैश बुक? क्योंकि इसकी एंट्री कहाँ हो चुकी है? कैश बुक में हो गई। No further adjustment is required in cash book. Point number second पढ़ो बेटा। Checks amounting to rupee two lakh fifty thousand had been recorded in cash book, had been recorded in cash book as having been paid into the bank, but वो बैंक में क्रेडिट थर्टीएथ दिसंबर की बजाय कब क्रेडिट हुआ? फर्स्ट जनवरी। तो थर्टीएथ दिसंबर तक तो दोनों में डिफरेंस रहा होगा, बट एंट्री कहाँ हो चुकी है? तो दोबारा किस में नहीं होगी? कैश बुक में नहीं होगी, तो कहाँ जाएगा बेटे? BRS। बट पॉइंट नंबर 3 देखिए, a cheque received for rupees 73,000 had been dishonoured prior to 30th December 2019, but no record of this fact appeared in the cash book. बेटा मुझे मान लीजिए किसी कस्टमर से चेक मिला and I deposited the cheque into the bank, तो मेरी बुक्स में एक एंट्री मैंने जरूर पास की होगी उस चेक को बैंक में डिपॉजिट करने की, bank account debit to customer किया होगा। अगर ये चेक डिपॉजिट होके कलेक्ट हो जाता तो बस मेरी एंट्री जो मैंने कर रखी है वो सही हो जाती, लेकिन चेक क्या नहीं हुआ, कलेक्ट नहीं हुआ, जबकि डिसऑनर हो गया। तो जिस बैंक को मैंने डेबिट कर रखा था ये सोचकर कि मेरा बैंक बैलेंस इंक्रीज हुआ है, क्या वास्तव में इंक्रीज हुआ है बेटा? तो मुझे इसे तो क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट। और वो कस्टमर से पैसा मुझे अभी भी मिलना बाकी है, तो उस कस्टमर को जिसे मैंने क्रेडिट कर दिया था उसे मैं क्या कर दूंगा, डेबिट। रिवर्स एंट्री हो जाएगी। क्लास 11 में पढ़े थे आप लोग कैश बुक। कस्टमर से वापस से डेबिट बना के पैसा लिया जाएगा, तो एंट्री होगी customer account debit to bank. बोलिए सब लोग, बोलिए टू बैंक। आप बैंक को क्रेडिट कर रहे हो तो डीआर में लिखूं या सीआर में? Customer account debit to bank बोल रहे हो तो बैंक की सीआर में लिखूं या लेजर पोस्टिंग? क्या हुआ, डीआर में लिखूं या सीआर में? आज थोड़ा तुम्हारा जो मन का वहम है वो निकाल देता हूँ। आप गलत बोलेंगे तो कोई सज़ा नहीं मिलने वाली, ठीक बोलेंगे तो बहुत तालियां नहीं बजाऊंगा आप लोगों के लिए। लेकिन आप बोलो, बोलने से आप सीखोगे बेटा। मैंने बोला मुझे रिवर्स एंट्री करनी है, बैंक टू कस्टमर की एंट्री की थी, मुझे अब रिवर्स एंट्री करनी है, customer account debit to bank करना है। तो मैं बैंक को क्रेडिट में लिखूँ ना, डीआर या सीआर? पक्का? हम्म, लिखो by customer by the value rupees 73,000।
चेक 73,000 का ही था बेटा। अच्छा, dividend of rupee three lakh eighty thousand paid directly to the bank. मेरी कंपनी जिसके मैंने शेयर्स खरीद रखे थे उसने उस कंपनी को, शेयर होल्डर्स को क्या दे दिया? डिविडेंड। सीधा पैसा कहाँ जमा हुआ? अच्छा, मुझे अगर पता चलता कि बैंक ने डिविडेंड रिसीव किया है मेरे बिहाफ पे तो मेरी इनकम हुई होती, तो मैं एंट्री क्या करता? Cash account debit to bank, uh, to dividend या bank account debit to dividend? आप बोले bank account debit to dividend, तो डीआर में लिखूं या सीआर में? डीआर लिखो, to dividend of rupees three lakh eighty thousand. Clear? ये एंट्री क्यों करी मैंने एडजस्टेड कैश बुक में? क्योंकि इसकी कोई भी एंट्री अभी तक कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं हुई थी। कल आप बोले थे मेरे को ये बात। Bank interest and charges amounting to rupee 4200 had been charged in the bank statement but not entered in the cash book. Bank charges, bank ने क्या लगाया आपके ऊपर? एक्सपेंस हुआ आपका, कहाँ से गया पैसा? बैंक से। एंट्री बोलिए, bank charges account debit to bank, तो डीआर या सीआर? सीआर लिखो, by bank interest and charges of the value rupees 4200। Hmm. No entry had been made in the cash book for trade subscription of rupee 10,000 paid vide bankers order in November 2019. Bank को आपने एक ऑर्डर दिया था कि आप फला डेट को मेरे अकाउंट से दस हज़ार रुपये निकालना और इस ऑर्गेनाइजेशन को क्या पे कर देना, सब्सक्रिप्शन का पेमेंट कर देना। बैंक ने आपके ऑर्डर को फॉलो किया, आपके अकाउंट से दस हज़ार रुपये निकाले और सब्सक्रिप्शन का पेमेंट कर दिया। सोचिए, ये एक्सपेंस ऑफ द बिजनेस हुआ, रिकॉर्डिंग होनी चाहिए थी, लेकिन एंट्री हुई है क्या बेटा? तब नहीं हुई। तो आज पता चलने पर आज एंट्री कर दें, बोलिए correct. Trade subscription account debit to bank लिखो, by trade subscription account rupees 10,000। Next transaction, cheque for rupee 27,000 drawn by B Philip. Cheque किसने ड्रॉ किया? बी फिलिप। कौन, हम ए फिलिप हैं कि बी फिलिप हैं? हमने हमारा बैलेंस कम किया है या बैंक ने गलती से हमारा बैलेंस कम कर दिया है? बैंक ने गलती से ए फिलिप के अकाउंट में डाल दिया वो चेक का इशू। इस गलती को ठीक करने की जिम्मेदारी बेटा हमारी है या बैंक की है? Who will rectify? क्या हमें कोई एंट्री करनी चाहिए? लेकिन डिफरेंस तो आ रहा है ना बेटा, कहाँ शो करेंगे? एवरीथिंग इज ओवर, सारे पॉइंट अपन ने कवर कर लिए।
हाँ बेटा, ओके। नाउ अब देखो डेबिट का टोटल देखिए कितना है, 4610 प्लस 3,80,000, यानी total of debit side is 384610। बेटा पेमेंट साइड में देखो ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं, तो बाय बैलेंस सीडी आ जाएगा, कितना आया? ओके 297410, ठीक है बेटा। Both side total is 3,84,610। अब आप एक सेकंड के लिए लिखना बंद कर दीजिए। सुनो, दो क्वेश्चन आएंगे, फटाफट जवाब देना। ये जो बैलेंस गिवन था ना चार लाख चार हज़ार छः सौ दस, ये भी किसका बैलेंस गिवन था? और ये जो बैलेंस आया है 297410, ये भी किसका बैलेंस आया है? दोनों में फ़र्क इतना सा है। ये 297410 अब किसका बैलेंस बोला जाएगा? क्योंकि 4610 में सर्टेन एडजस्टमेंट आपने किए तब जाकर बैलेंस आया बेटा। पहला बात। दूसरी बात, आप मुझे फटाफट आंसर दोगे बिना रुके। कैश बुक का जो बैलेंस आया है 2,97,410, ये डेबिट बैलेंस आया है या क्रेडिट बैलेंस आया है? फटाफट आंसर दीजिए। Debit balance, are you sure? किसी के मन में है कि क्रेडिट बैलेंस है तो प्लीज रेज योर हैंड। अरे क्रेडिट साइड में आया है ना। हाँ, यही बात चर्चा हुई थी हमारे बीच में कि जब आपने पहली बार मुझे प्लस माइनस वाला बताया था कि प्लस में आएगा कि माइनस, तो मैंने कहा था आप अकाउंट तो लगा लिए दिमाग, लेकिन स्टेप और आगे बढ़िए कि जो बाय बैलेंस कैरिड डाउन होगा वही अगली बार बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा बेटा। तो डे-, डेबिट में लिखूं या क्रेडिट में लिखूं? बैलेंस ब्रॉट डाउन क्या लिखेंगे? लिखो बेटा, to balance brought down 2,97,410 to balance BD. Exam में क्या लिखना जरूरी है क्या? ना लिखो तो मार्क्स कटेंगे नहीं, लिख कर आओ तो मार्क्स मिलेंगे नहीं। Then what is the need, बता सकते हैं? चलो हिंट देता हूँ। अब इस एडजस्टेड कैश बुक के बाद में क्या बनाने वाला हूँ? तो जब मैं बीआरएस बनाऊंगा तो मेरे सामने किस बुक का बैलेंस आया है? एडजस्टेड डेबिट आया है कि क्रेडिट आया है, ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है ना। पता ये टू बैलेंस बीडी आपको दिख रहा है तो ये एडजस्टेड कैश बुक का बैलेंस डेबिट बैलेंस आएगा, तो ये जो पॉजिटिव बैलेंस होगा इसे प्लस साइड में लिखना पड़ेगा। सबने नोट कर लिया बेटे? अब जितने भी ट्रांजेक्शन एडजस्टेड कैश बुक में नहीं आए वो सब कहाँ आएंगे? बीआरएस में। लिखो BRS as on thirtieth December 2019।
एक कॉलम प्लस का, एक कॉलम माइनस का। एक चीज़ और बताइए, balance as per cash book लिखने से काम चलेगा या balance as per adjusted cash book लिखने से काम चलेगा? करेक्ट बेटा, balance as per adjusted cash book. Debit लिख रहा हूं तो प्लस में लिखें या माइनस में? प्लस में। Two lakh ninety seven thousand four hundred and ten. तो इस बात की इंपॉर्टेंस है क्या कि हम balance as per adjusted cash book लिखें या balance as per cash book लिखें? क्या ये पॉइंट ऑफ डिस्कशन है या मैंने यूं ही पूछ लिया? कुछ तो रीज़न होगा बेटा। अगर मैं balance as per cash book लिखता ना तो मैं चार हज़ार छः सौ दस रुपये लिखा होता। फिर ये सारे आइटम जो मैं इधर क्रेडिट किया हूँ, डेबिट किया हूँ, ये भी सब कहाँ आते हैं? बी आर एस में। लेकिन बिकॉज मैं अपनी कैश बुक को क्या कर चुका, तब जाकर मेरा बैलेंस two ninety seven four one zero आया, तो वापस में सारे पॉइंट बी आर एस में नहीं आएंगे। तो अब केवल पॉइंट वो आएंगे जो एडजस्टेड कैश बुक में कवर नहीं हुए हैं। एग्रीड? पॉइंट नंबर वन देखिए, चेक्स आपने कितने रुपए के इश्यू किए थे बेटा? छः लाख तीस हज़ार। लेकिन क्या इससे कैश बुक का जो बैलेंस कम हुआ उतने से ही क्या वो पासबुक का बैलेंस भी कम हो गया था क्या? No, because these were not presented for payment. केवल किसका बैलेंस कम है, किसका नहीं है? वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम, जाना कहाँ, प्लस कर दूं, Checks issued but not presented for the value rupees six lakh thirty thousand. हाँ मैम, मैं हूँ, ओके, यस डेफिनेटली, हेलो, नो प्रॉब्लम मैम। मेरे को लगा भी था कि ये शायद किसका मिस हो रखा है। ओके, हाँ हाँ मैम, एक बार रुको, मैं आ रहा हूँ, एक बात करनी।
हाँ जी बेटा, नेक्स्ट पॉइंट देखो, Checks amounting rupee two lakh fifty thousand had been recorded in the cash book has having been paid into the bank on 30th December 19, but they were entered in the bank statement on which date? किसकी एंट्री हो, किसमें एंट्री हो चुकी है, कहाँ नहीं हुई बेटा? वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम, जाना कहाँ, प्लस हो चुकी है कैश बुक, हम क्या कर दें इसे माइनस, क्योंकि कैश बुक का बैलेंस ज़्यादा है और पासबुक का बैलेंस कम है। लिखो Cheques deposited but not cleared, plus की जगह हम इसे उल्टा करके माइनस करके इक्वल करेंगे कैश बुक और पासबुक को। अब फटाफट बताइए, क्या पॉइंट नंबर थ्री आएगा बीआरएस में? आएगा क्या? क्यों? ऑलरेडी एडजस्ट हो चुका है बेटा। पॉइंट नंबर फोर आएगा, डिविडेंड वाली कहानी कवर कर चुके हैं अपन लोग। Bank interest fifth number point, क्योंकि ये भी कवर हो गया। पॉइंट नंबर सिक्स ये भी हो चुका, लेकिन पॉइंट नंबर सेवन पेंडिंग है ना बेटा। बैंक ने गलती से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का बैलेंस जो बी का कम करना चाहिए था वो ए का, ए फिलिप का कम कर दिया, इससे पासबुक का बैलेंस रिड्यूस हो गया। अपन भी B R S point of view से डिक्रीज कर दें कैश बुक के बैलेंस को। चलो क्या लिखेंगे, बोलिए, गलती किसने करी, रॉन्गली क्रेडिटेड या रॉन्गली डेबिटेड? करेक्ट, लिखिए wrongly debited by bank. Bank ने कम किया बेटा, इसलिए अपन भी अपने बीआरएस में कैश बुक के बैलेंस को कम कर रहे हैं। आफ्टर पॉइंट नंबर सेवन कोई पॉइंट बचा नहीं है बेटा, पॉजिटिव का टोटल लगाइए nine two seven four one zero. Positive का टोटल ज़्यादा है, नेगेटिव का टोटल कम है, दोनों में डिफरेंस हम्म छः पचास चार सौ दस, six lakh fifty thousand four hundred and ten. तो बेटा आई बिलीव आपको बी आर एस भी बनाना आ गया होगा और एडजस्टेड कैश बुक भी आपको समझ में आ गई। एक इलस्ट्रेशन अपन और करेंगे, पहले बताओ इसमें कोई डाउट है आपको? Let us solve illustration number 5. On 30th September 2019, the bank account of X, according to the bank column of cash book, was overdrawn to the extent of rupee 4062. बेटा आपकी बार कैश बुक का बैलेंस डेबिट बैलेंस है कि क्रेडिट बैलेंस है? ओवरड्राफ्ट यानी अकाउंट होल्डर की लायबिलिटी हो गई, कैश बुक का बैलेंस क्रेडिट है। On the same date, the bank statement showed a credit balance of rupee 20,758. Bank statement credit balance show करता है, यानी पासबुक क्रेडिट बैलेंस शो करती है, यानी बैंक कहता है कि हमारे पास तुम्हारे पैसे डिपॉजिट हैं, पक्का। बैंक बोलता है डिपॉजिट बैलेंस है, अकाउंट होल्डर बोलता है ना ना हमने क्या ले रखा है, ओवरड्राफ्ट, दोनों में डिफरेंस है। आगे बोलता है in in favour of X an examination of cash book and bank statement reveal the following. Point number 1 से लेकर पॉइंट नंबर 7 तक रीजन ऑफ डिफरेंसेस गिवन है। You are required to show the appropriate rectifications required in the cash book of X to arrive at the correct balance on 30th September 2019 and to prepare a bank reconciliation statement as on that date. तो इस क्वेश्चन में भी क्या मांगी है अपने से, एडजस्टेड कैश बुक बनाओ। Illustration number 5, adjusted cash book, which column? Bank column. चलिए सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिखेंगे। कैश बुक का ओपनिंग बैलेंस अपने को 4062 का ओवरड्राफ्ट गिवन था। बेटा ओवरड्राफ्ट बैलेंस अकाउंट होल्डर की एसेट या अकाउंट होल्डर की लायबिलिटी, टू बैलेंस बीडी या by balance BD, correct, rupees 4062। Okay बेटा, टू बैलेंस बीडी क्यों नहीं आया? बिकॉज ये एसेट नहीं आपकी क्या है, लायबिलिटी। अब पॉइंट नंबर 1, अब आप ज़्यादा से ज़्यादा आप आंसर दीजिए। पॉइंट नंबर 1 पढ़िए, सुनना है मुझे, बोलिए क्या लिखा है।
हमने चेक कब जमा किया बैंक में? तो हमारी कैश बुक तो उनतीस सितंबर को इंक्रीज हो गई होगी। हम बीआरएस कौन सी डेट तक का बना रहे हैं? लेकिन क्या ये चेक थर्टीएथ सितंबर तक आ गया था या उसके बाद आया था? लेकिन एंट्री कहाँ हो चुकी है? क्या आएगा एडजस्टेड कैश बुक में? कहाँ जाएगा? पॉइंट नंबर टू, अब payment by cheque of rupees sixteen thousand has been entered twice in, गलती है हमारी, हम ठीक करेंगे इसको। ठीक करना मतलब रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करना। बेटा हम किसी पार्टी को सोलह हज़ार का पैसा दिए, चेक से पैसा दिया, एंट्री बोलो पार्टी को पेमेंट किया अपन ने, पार्टी अकाउंट, कस्टमर से तो पैसा लेते हैं, party account debit to bank, एक बार एंट्री हो जानी चाहिए थी, मिस्टेकनली अपन ने ये एंट्री एक बार और कर दी, party account debit to bank. What do you suggest? एक बार एंट्री रिवर्स कर दो सर, आपने party to bank, party to bank दो बार किया, एक बार अपोजिट एंट्री कर दो bank account debit to party, तो जो एक्स्ट्रा एंट्री उसका कन्वर्जन हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगी। एंट्री क्या बोल रहे हैं आप? Bank account debit to party, तो बैंक के डीआर में या सीआर में? डीआर लिखो, to party account sixteen thousand rupees. Hmm, point number three, on 29th of September 2019, bank credited an amount of rupee one lakh seventeen thousand four hundred received from a customer of X, but the advice was not received by X until 1st October 2019. Bank में X जिसके हम लोग बीआरएस और एडजस्टेड कैश बुक बना रहे हैं, उसके किसी कस्टमर ने डायरेक्टली पैसा जमा कर दिया था, यानी पासबुक का बैलेंस तो क्या हो चुका था, कल थ्योरी लिखवाई थी मैंने, अमाउंट्स पेड और collected by bank on behalf of account holder, they will be adjusted in cash book ना। तो बेटा पैसा बैंक में डिपॉजिट हुआ तो आपको बैंक अकाउंट डेबिट करना चाहिए, और किससे डिपॉजिट हुआ? कस्टमर से। तो एंट्री बोलो bank account debit to customer, one more time लिखो, rupees one lakh seventeen thousand four hundred, bank account debit to customer one lakh seventeen thousand four hundred. अच्छा आगे देखिए, bank charges amounting to rupee five eighty had not been entered in the cash book. Bank ने क्या लगाया आपके ऊपर? एक्सपेंस है हमारा, एंट्री बोलिए, bank charges account debit to bank, लिख दूं बाय बैंक चार्जेस।
of rupees 580. Okay, next point. On 6th of September 2019, bank credited rupee 20,000 to X in error. गलती किसने करी? हम ठीक करेंगे क्या? बट डिफरेंस तो है ना, कहाँ शो करेंगे? पॉइंट नंबर 6 पढ़िए पहले, आप लोग पढ़ लें। कल मैंने एक टॉपिक समझाया था बिल ऑफ एक्सचेंज को, बिल को बैंक से डिस्काउंट करवाने वाली बात। हमारे पास एक बिल कितने रुपए का था जिसे एक्स ने किससे डिस्काउंट करवा लिया था, यानी बैंक के पास बिल चला गया था और बैंक से पैसा एक्स के पास आ गया था। दिस बिल वॉज, अगर ऑनर्ड लिखा होता ना तो अपन कोई भी ट्रीटमेंट नहीं कर रहे होते। बैंक ने पैसा किसको दे दिया था? एक्स को, और बाद में बैंक को पैसा उस पार्टी से मिल गया होगा जिस पार्टी ने बिल दिया था। लेकिन जब ये डिसऑनर हो जाता है, मतलब उस पार्टी ने बैंक को पैसा नहीं दिया, तो बताइए बैंक किसको ढूंढेगा? एक्स को। और एक्स के अकाउंट से कितना पैसा निकाल लेगा? 1,40,000। बात समझ में आ गई। बैंक किससे लेगा? एक्स से। बताइए एक्स किससे लेगा? उस कस्टमर से। मैं तीन नाम लेता हूँ, A, B and C. I am the person जिसके बारे में बात हो रही है। She is bank and she is customer. मैंने इनको 1,40,000 का गुड्स बेचा था, इन्होंने मेरा बिल एक्सेप्ट करके मेरे पास छोड़ दिया। अगर मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं होती बेटा तो मैं बिल इनको प्रेजेंट किया होता 2 महीने बाद और इनसे पैसा ले आता। लेकिन जब मुझे फंड की ज़रूरत पड़ी तो मैंने अपना बिल बैंक को दे दिया, बैंक से मैं पैसा लेकर आ गया, मैं फ्री हो गया बेटा। 2 महीने बाद जब बैंक इनसे पैसे मांगने गया तो इन्होंने बैंक को पैसा दे दिया, अपन तीनों फ्री हो गए। लेकिन इन्होंने अगर पैसा बैंक को नहीं दिया तो बैंक तो मुझसे लेगा और मैं किससे लूँगा? कस्टमर से। एंट्री बनाने की कोशिश करो, मैं किससे लूँगा? तो जिनसे हम पैसा मांगते हैं उसे बिजनेस का डेटर बोलते हैं या क्रेडिटर बोलते हैं। जिनसे हम पैसा मांगते हैं डेटर। डेटर बिजनेस की एसेट होती है या लायबिलिटी? एसेट्स को क्या करते हैं? डेबिट। तो मेरी एंट्री में कस्टमर अकाउंट डेबिट हो जाएगा बेटा, और मुझे ये पैसा देना किसको है? तो बैंक मेरा क्या होगा? क्रेडिटर। तो मुझे बैंक को क्रेडिट करना चाहिए। एंट्री बनाइए फटाफट, customer account debit to bank. एक बार और बोलिए और ऑनेस्टली जवाब दीजिए, समझ आया? Customer account debit to bank, तो बाय कस्टमर। डिटेल में डिस्कशन होगा अगले चैप्टर बिल्स ऑफ एक्सचेंज में। We are dishonoured and the value was rupee one lakh forty thousand.
सारे पॉइंट्स कंसिडर हो गए बेटा? नहीं, एक पॉइंट नंबर सेवन बचा है, पढ़ो पॉइंट नंबर सेवन क्या बोलता है। A check issued up to rupees, uh, up to 30th September 19 but not presented for payment up to the date, total rupee thirteen lakh twenty-six thousand. Check कौन इशू करता है? Account holder. कैश बुक का बैलेंस रिड्यूस हो चुका होगा, इसका रिड्यूस नहीं हुआ, एंट्री कहाँ हो चुकी है? तो एडजस्टेड कैश बुक में आएगा या केवल बीआरएस में? सारे पॉइंट कवर हो गए। देखो बेटा, डेबिट में टोटल कम है और क्रेडिट में टोटल ज़्यादा है। पहले क्रेडिट का टोटल बताओ, one forty four six forty two, और डेबिट में से माइनस कर दो, कितना बेटा? Eleven thousand two forty two. कहना ही से कि after making adjustment in cash book, cash book का बैलेंस क्रेडिट बैलेंस शो करता है क्योंकि क्रेडिट का टोटल ज़्यादा था। और जैसे ही आप एडजस्टेड कैश बुक बना लें और बैलेंस कैरी डाउन कर दें, उसके बाद तुरंत अगला काम क्या करना है? Balance brought down. तो पहले बिकॉज टू बैलेंस सीडी आया था, इसलिए अपन लोग क्या लिखेंगे? By balance BD eleven thousand two hundred and forty two rupees. Agreed बेटा? अब क्या बनाना चाहिए अपने को? Bank reconciliation statement as on thirtieth September 2019। क्या लिखकर शुरुआत करें? Balance as per adjusted cash book, क्योंकि सीआर बैलेंस आया था। सीआर बैलेंस, कैश बुक का सीआर मतलब कैश बुक की लायबिलिटी, ओवरड्राफ्ट, पॉजिटिव में लिखें या माइनस में लिखें, रुपीज eleven thousand two hundred forty two. यार अभी भी ओवरड्राफ्ट है, जबकि बैंक कितना बैलेंस बता रहा है? Twenty thousand seven hundred fifty eight का पॉजिटिव बैलेंस बता रहा है, क्योंकि कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो अभी तक एडजस्टेड कैश में कवर नहीं हुए। बेटा पॉइंट नंबर वन, फटाफट जवाब देंगे, प्लस होगा बीआरएस में या माइनस होगा? माइनस। क्यों? कैश बुक का बैलेंस क्या हो चुका है? इंक्रीज। किसका नहीं हुआ? Starting from cash book decrease कर दें हम भी।
Cheques deposited but not collected of the value thirteen lakh fourteen thousand. चलिए फटाफट बताइए पॉइंट नंबर टू आएगा क्या? क्यों? एडजस्टेड कैश में एडजस्ट हो गया बेटा। पॉइंट नंबर थ्री आएगा? वो भी नहीं आएगा। फोर नहीं आएगा। फाइव आएगा शायद। गलती किसने करी? बैंक ने गलती से आपके अकाउंट को क्या कर दिया? Bank increase the balance by rupees twenty thousand. We are starting from cash book. अपन भी प्लस कर दें बेटा, क्या लिख के बोलेंगे? बैंक ने गलती से आपके अकाउंट को अगर क्या कर दिया है इंक्रीज, तो अपन क्या लिखेंगे? रॉन्गली क्रेडिटेड बाय बैंक। बीस हज़ार रुपये आ गया। पॉइंट नंबर फाइव के बाद में पॉइंट नंबर सिक्स बताइए बेटा, पॉइंट नंबर सिक्स आएगा? नो सर, अभी वन फोर्टी का अपन एडजस्टमेंट किए थे ना। पॉइंट नंबर सेवन पढ़ के बताइए, प्लस या माइनस? अब तो रट गया होगा। चेक इशू देखते ही बोले कैश बुक कम हो गई, पासबुक ज़्यादा है, कैश बुक से स्टार्ट कर रहे हो प्लस कर दो। नंबर थ्री क्या लिखेंगे अपन लोग? Correct, cheque issued but not presented of the value thirteen lakh twenty six. Positive side का total thirteen lakh forty six thousand, negative का टोटल कितना? तेरह लाख पच्चीस हज़ार दो सौ बयालीस। दोनों में डिफरेंस निकालो, क्या twenty thousand seven fifty eight आ रहा है? प्लस में लिख दूं, बैलेंस प्लस में आ रहा है, इसका मतलब बैंक बोल रहा है कि हमारे पास तुम्हारा पैसा डिपॉजिट पड़ा है। हम लोग स्टार्ट किए थे कैश बुक से, पहुंच गए हम लोग पासबुक। बैंक में डिपॉजिट पड़ा यानी बैंक की लायबिलिटी, इसलिए पासबुक का बैलेंस क्या होगा? क्रेडिट। यही तो बोलता था क्वेश्चन, twenty thousand seven fifty eight credit balance होना चाहिए।
चलिए एक बार वापस से कंफर्म कीजिए, समझ आया बेटा? इलस्ट्रेशन 5 एंड 6 दोनों समझ में आ गए। और अब इस चैप्टर का आखिरी ऐसा क्वेश्चन जिसमें एडजस्टेड कैश बुक बनानी है, that is practical question number second. जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप सेकंड करने वाले हो ये पास्ट एग्जाम्स में दो दफ़ा पूछा गया है, टू टाइम्स सेम क्वेश्चन उठकर आया था, सेम क्वेश्चन सिवाय एक छोटे से चेंज के, जहां पर 44,50,000 आप देख रहे हो, वहां से एक जीरो कम करके 44,50,000 को 4,45,000 बना दिया गया। समझे मैं क्या बोल रहा हूँ? आपको ऐसा नोट, नोट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम में जो पेपर आता है वो 90% कहाँ से उठ के आता है? आईसीआई मॉड्यूल। ये मॉड्यूल के क्वेश्चन यूं उठाए, वैल्यू कम ज़्यादा, कई बार हाफ कर देते हैं, कई बार डबल कर देते हैं, कई बार 1000 है उसको लैख में कर देते हैं, लैक्स में उसे 10 लैक्स में कर देते हैं, लैख में उसे 10,000 में कर देते हैं, मतलब एक जीरो या तो घटा देते हैं या एक जीरो घटा देते हैं, इतना ही काम करते हैं। According to the cash book of Gopi, exam में आया था, according to the cash book of G there was a balance of 4,45,000, exam में था, यहाँ पे क्या लिखा है 44,50,000। According to the cash book of Gopi, there was a balance of 44,50,000 in his bank on 30th June 2019. On investigation you find that, बेटा पॉइंट नंबर 1 से लेकर 8 तक के पॉइंट गिवन है। रिक्वायरमेंट में लिखा है to make the appropriate adjustment in the cash book, मतलब क्या बनानी है अपने को, एडजस्टेड कैश बुक, एंड बाद में क्या करना है, to prepare a statement reconciling it with the bank passbook, यानी क्या बनाना होगा, एडजस्टेड कैश बुक और फिर बीआरएस। पहले क्या बनाऊं, हम्म, लिखो फटाफट, practical question number second. Hmm, there was a balance of rupee forty four lakh fifty thousand in his bank. कहीं बोला कि ओवरड्राफ्ट है कि डिपॉजिट बैलेंस है, क्या मानते हैं, डिपॉजिट बैलेंस मानते हैं और कैश बुक का बैलेंस डेबिट बैलेंस माना जाएगा। क्या लिख दूं बेटा, to balance BD forty four lakh fifty thousand. Let us read point number 1.
Cheques amounting to rupees six lakh issued to creditors have not been presented for payment till the date. आएगा क्या एसीबी में? Because it is already entered in cash book. Cheques paid into bank amounting rupee eleven lakh five thousand, out of which cheques amounting rupee five lakh fifty thousand only collected by the bank up to thirtieth June. आएगा क्या एसीबी में? हमने तो कितने रुपए के चेक डिपॉजिट की एंट्री कर दी, अब आज हुए हैं कि नहीं हुए, कल हो जाएंगे, हमने तो हमारा काम पूरा कर दिया। But what is about point number 3? Dividend of rupee 40,000 and rent amounting rupees 6 lakh received by the bank and entered in the passbook but not recorded in the cash book. बोलिए, बैंक में डिविडेंड रिसीव हुआ बैंक के, बैंक को, बैंक ने हमारे भी यहाँ पे रेंट रिसीव किया, हमारी इनकम है ना बेटा, तो बैंक बैलेंस इंक्रीज हुआ, हमको भी इंक्रीज करना चाहिए। एंट्री बोलिए, bank account debit to dividend to rent, DR में लिख दूं, लिखो बैंक के डेबिट में to dividend 40,000 to rent 6 lakh rupees. Okay बेटा, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, insurance premium up to 31 December 2019 paid by the bank rupee 27,000 not entered in the cash. Bank ने कितने भी पीरियड का इंश्योरेंस प्रीमियम दिया हो वो हम बाद में देखेंगे। बैंक ने पेमेंट कर दिया, ये हमारे बिजनेस का एक्सपेंस था, अपने को भी एंट्री करनी चाहिए। एंट्री बोलिए, insurance premium account debit to bank, तो बैंक को सीआर कर दूं बेटा, ऑफ रुपीज 27,000। अच्छा, पॉइंट नंबर 5 बताइए, एसीबी में आएगा या बीआरएस में आएगा? Payment side of cash book had been undercasted by rupees 5,000। ACB में आएगा, ऐसा क्यों? क्योंकि हमारी गलती है सर, अपने को ठीक करना है। कौन सी साइड में गलती है? पेमेंट साइड। कम टोटल है कि ज़्यादा टोटल है? यानी इस साइड का टोटल जो 5,000 रुपये से आपने क्या कर रखा है, कम कर रखा है, उसे ठीक करना पड़ेगा अपने को। बेटा प्रॉपर ट्रीटमेंट तो मैं आपको सिखाऊंगा जब हम लोग रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर का चैप्टर करेंगे कि अंडरकास्टिंग ओवरकास्टिंग में ट्रीटमेंट कैसे होगा। You have heard the name suspense account, तो वो कहाँ खुलेगा कहाँ नहीं खुलेगा वो हम उस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। क्योंकि इस साइड का टोटल 5,000 रुपये से कम लगा हुआ है, तो जितना कम लगा है उतने से और क्रेडिट कर दूं, हिसाब बराबर हो जाएगा मेरा। पहले क्रेडिट साइड में लिखो 5,000 और अब रीज़न लिख देंगे।
by under casted. इसमें सस्पेंस अकाउंट क्यों नहीं ओपन हुआ, कब ओपन होगा कब नहीं, that will be discuss properly in the chapter rectification of error. अच्छा एक बात बताओ, अगर क्रेडिट साइड 5000 से अंडरकास्ट की बजाय ओवरकास्ट हुई होती तो आप क्रेडिट में लिखे होते क्या 5000, या कहाँ लिखे होते? डेबिट में। Understood. Point number next, bank charges of rupee 1500 shown in the passbook had not been entered in the cash book. Entry करनी चाहिए अपने को, speak the entry. Bank charges account debit to bank, लिख दें बाय बैंक चार्जेस। क्या फिर से बोलिए, क्या बोल रहे हैं आप? फिर दोबारा फिर बताना है। पेमेंट साइड का टोटल 5000 से कम लगा। देखो इधर इस साइड का टोटल, ये समझ गए, पेमेंट मतलब पैसा निकालना, इस साइड का टोटल 5000 से कम लगा बेटा। मान लो इधर का टोटल सपोज आना चाहिए था फॉर एग्जाम्पल 2,05,000, बट आपने कितना ही लिखा हुआ है, तो मुझे बताओ इधर आना चाहिए था 2,05,000, आ कितना रहा है 2 लाख। मैं क्या करूँ इधर और लिख दूंगा ना, एक ही बात होगी, वो मैंने वही किया है। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहे थे, बैंक चार्जेस कितने रुपए का है, 1500 रुपए का। नेक्स्ट पॉइंट बोलिए, a bill payable of rupee 2 lakh had been paid by the bank but was not entered in the cash book. बेटा बैंक ने आपके बिल्स पेएबल नाम की लायबिलिटी का पेमेंट कर दिया, आपकी लायबिलिटी डिक्रीज होगी और बैंक में से गया तो बैंक का बैलेंस डिक्रीज होगा। बोलिए क्या एंट्री होगी? Correct entry, bills payable account debit to bank, ये एंट्री होनी चाहिए थी but we didn't pass the entry. तो आप कर दें बेटे, bills payable account debit to bank, तो by bills payable account by the value rupees 2 lakh. Hmm. And bill receivable for rupees 60,000 had been discounted with the bank at a cost of rupees 1,000, which had also not been recorded in the cash book. अच्छा, आप जब आप बिल को बैंक से डिस्काउंट करवाएंगे तो बैंक आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर देगा। बैंक 60,000 ट्रांसफर करेगा या 1,000 कट करके ट्रांसफर करेगा? तो बैंक अकाउंट डेबिट 59,000, डिस्काउंट आपके लिए एक नुकसान हो गया बेटा। और बिल कितने का था? 60, तो to bill receivable was of rupee 60। ये एंट्री का बुक्स में इम्पैक्ट आना चाहिए था लेकिन नहीं आया। तो बैंक कितने से डेबिट होने से रह गया? उस समय रह गया, आज पता चल गया। तो let us debit bank this time. Bank के डेबिट में क्या लिख दिया जाए? टू बिल रिसीवेबल। फटाफट बोलिए, 59 या 60,000? क्यों, बिल तो 60,000 का था ना। बैंक में तो जितना पैसा आएगा सर उतने से ही डेबिट करेंगे आप। Bank account debit to bill receivable.
नाउ बेटा क्या अपन सारे एस्पेक्ट कवर कर चुके? Give me the total of pause, uh, debit side. 51,49,000. और क्रेडिट का टोटल माइनस कर दें। Forty nine lakh fifteen thousand five hundred. हम्म, बेटा जो बाय बैलेंस सी डी आया उसे क्या लिख दिया जाए? Forty nine lakh fifteen thousand five hundred to balance B D. Understood? क्या बाकी है बेटे अभी? As on thirtieth June, hmm, thirtieth June क्या लिखा जाए? Balance as per adjusted cash book. Debit या क्रेडिट? पॉजिटिव में लिख दें forty nine lakh fifteen thousand five hundred. हम्म, अब जो पॉइंट एडजस्टेड कैश बुक में नहीं कंसिडर किए वो सब यहाँ आ जाएंगे। चलिए पॉइंट नंबर वन, आपने छः लाख रुपए के चेक इशू करके कैश बुक का बैलेंस डिक्रीज कर दिया था, बट वो पैसा बैंक से रिड्यूस नहीं हुआ। प्लस और minus? Hmm, plus. Cash book decreased but not the balance of passbook. Cheque issued but not presented for payment of the value rupees 6 lakh.
पॉइंट नंबर सेकंड देखो बेटा, cheques paid into bank amounting rupee eleven lakh five thousand. तो कैश बुक का बैलेंस कितना बढ़ाया होगा आपने, ग्यारह लाख पाँच हज़ार से। Out of which cheques amounting rupee five lakh fifty thousand only collected. तो cash book increase by eleven lakh five thousand, but उसके अगेंस्ट पासबुक केवल कितना इंक्रीज हुआ, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड, यानी दोनों में फाइव लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड का डिफरेंस आ रहा है। कैश बुक पाँच लाख पचपन हज़ार से ज़्यादा है बेटा। कैश बुक से स्टार्ट कर रही, जाना कहाँ है अपने को, पासबुक, प्लस और माइनस। देखिए cheques deposited but not collected. चलो अब देखो पॉइंट नंबर थ्री आएगा बेटा बीआरएस में, नो, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, कुछ भी नहीं आएगा। सब कहाँ कवर कर चुके हैं अपन लोग, एडजस्टेड कैश बुक में कंसिडर हो गए हैं। पॉजिटिव का टोटल बोलिए पचपन लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ, एंड नेगेटिव तो वही सेम फाइव लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड। दोनों में प्लस का टोटल ज़्यादा है बेटा, बोलिए कितना आया। हम क्वेश्चन स्टार्ट कहाँ से किए थे, कैश बुक, पहुँच कहाँ गए बेटा, पासबुक। पॉजिटिव है तो पासबुक का बैलेंस क्या माना जाएगा, credit. This is your practical question number second. Agreed बेटा? कल इस चैप्टर का लास्ट डे रहेगा। हम लोगों ने सारे इलस्ट्रेशंस में से इलस्ट्रेशन नंबर वन और नाइन कंसिडर नहीं किया है। सेकेंड, थर्ड, फोर्थ ये हमारे क्लास में डिस्कस हुए। फाइव, सिक्स अभी अपन ने कर लिया आज। सेवन अपन ने पहले ही कर लिया था। एट, नाइन अपना हो गया था। इलेवन आपको मैंने होमवर्क में दिया था। प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन और फोर मैंने आपको होमवर्क में दिया बेटा। सेकंड अपन ने आज कर लिया, थर्ड अपन ने कल किया था। Illustration number one and ninth are pending, वो हम लोग कल करेंगे। कल उस इलस्ट्रेशन नंबर वन और नाइन को पढ़ने पर ये समझ में आएगा कि प्रैक्टिकली जब कभी हम लोग एक्चुअल में बीआरएस बनाए, आपके सामने एक कैश तरफ, एक, एक तरफ कैश बुक रखी हो, एक तरफ पासबुक रखी हो, और फिर अपने को देखें कि कैश और पासबुक का जो बैलेंस है वो मैच नहीं हो रहा, then how we will identify the reason of differences and how to make BRS. कल ये टॉपिक भी खत्म हो जाएगा। आज जो पढ़े समझ में आ गया सबको? चलिए कल मिलते हैं।